ओम तत्पुरुशाय विद्महे, महादेवाय धीमही, तन्नो रुद्र प्रचोदया, तन्नो रुद्र प्रचोदया, बुलिये शंकर भगवान की। भक्त जनू, मेरे भोले भंडारी की लीलाओं का वर्णन, वेद पुराणों ने और रिशी मुनियों ने बखाना है। आज मैं आपको भगवान भोले शंकर के इस पंचाक्षरी मंत्र की महिमा की संगीत मैं गाथा सुनाता हूं। जिससे सुनने से आपके जन्मों जन्मों के संचित पापकर्म नस्ट हो जाएंगे। आप भौतिक जीवन के समस्त सुख हो गेंगे और जीवन के अंत में शिवलोग को प्राप्त होंगे। तो एक बार फिर बड़ी ही श्रधा और विश्वास के साथ मेरे साथ बोलिए बोले शंकर भगवान के। जपोरे मन ओम नम शिवाई शिव के मंत्र को जपने वाला ववसागर तर जाँ जपोरे मन ओम नम शिवाई भक्त जनों भोले शंकर के पावन पंचाक्षरी मन्त्र ओम नम शिवाई की पहली पावन कथा है सागर मन्तन की। भक्तों देवता और असुर आपस में सदा युद्ध करते रहते। यह देखकर देव गुरू और दैत्य गुरू ने योजना बनाई के क्यो न सागर मन्तन किया जाए। और जिसमें देवों और असुरों को लगा दिया जाए। ताकि इनका ध्यान भटका रहे और ये आपस में युद्ध न करें। और सागर मन्तन से जो भी निकलेगा देवता और असुर आपस में बराबर बात लेंगे। यह सोचकर सागर मन्तन का निर्ने किया गया भक्तों। मंदराचल परवत्तु मतनी बना लिया गया। भगवान शिव के गले की शोभा वासु की नाग को नेती बना लिया गया। श्री हरी भगवान विश्णू ने कूर्म अवतार लेकर मंदराचल को अपनी पीट पर धरन किया और सागर मन्थन आरंब हो गया भग्दू परन्तु यह क्या पहली ही प्रयास में हला हल विश्वाहर निकला भग्दू जिसे न तो असुरक रहन करने को तयार थे और नहीं देवता अब सृष्टी पर संकट आ गया था यदि इस हला हल को कोई भी धारन नहीं करेगा तो सारी सृष्टी इस हला हल की अगनी में जल जाएगी क्या देव, क्या दानव, क्या श्रीहरी विष्णू, क्या ब्रह्मा जी, सभी भगवान भोले शंकर की शरण में पहुँचे, सभी ने एक स्वर में ओम नमस्चिवाय मंत्र का जाब किया, भगवान शंकर अपने पंचाक्षरी मंत्र को सुन, प्रसन हुए भक्तु, सभी के समक्ष आये, हला हल विष्ण के पात्र को उठाया, और उसे पी कर अपने कंठ में बसा लिया, हला हल विष्ण के कारण, भगवान भोले शंकर का कंठ नीले रंग का हो गया, जिससे भक्तों ने उन्हें नील कंठ का नाम दिया, सभी ने भगवान नील कंठ की जैजैकार बुलाई, तो आप और हम इस अवसर को क्यों गवाते हैं, मेरे साथ बोलिए भक्तों, बोलिए नील कंठ भगवान की, हुआ सागर का मन्थन, हला हल विष्था निकला, देखा जब विष्गो सबने, सभी का दम था निकला, शिव की सब शरन में आए, बोले सब नमह शिवाए, शिव जिसन मुखते आए, विश को फिर कंट बसाए सारी स्रिष्टी निल कंट की जै जै कार लगा जब उरे मने ओंडवा शिवार भक्त जनों भगवान भोले शंकर के पंचाक शरी मंत्र ओम नमश शिवाय की दूजी पावन कथा है भस्मासुर की भक्त जनों भस्मासुर एक भ्यंकर दैत्य था अत्यंत बलशाली अपने बल से तीनों लोकों में हाहा कार मचाए हुए था उसके अतुलित बल को देखकर दैत्य गुरु शुक्राचारे ने उसे भग्वान भोले शंकर की तपस्या करने के लिए कहां ताकि भग्वान भोले शंकर प्रसन्नों हों और उसे अनेक अनेक शक्तियों से परिपूर्ण कर दें भक्तों भस्मा सुर ने भयंकर तपस्या की घंघोर तब किया तब जाकर भग्वान भोले शंकर उसके सन्मुख प्रकट हुए और वर्धान मांगने को कहा पहले तो उसने कहा हे प्रभू यदि आप मेरी तपस्या से प्रसन्न है तो मुझे अजर अमर होने का वर्धान दीजिए इस पर भग्वान भोले शंकर ने कहा हे भस्मा सुर ये नीती के विरुद्ध है जो स्रिष्टी में आया है उसका जाना अधियावशक है तब भस्मा सुर ने पंचाक शरिमंत्र ओम नमस्षिवाय का घंगोर जाब किया भग्वान शिव अपि प्रसन्न हुए फिर से वर्मांगने को कहा तब भस्मा सुर ने वर्मांगा के मैं जिसके सिर पर हाथ धरूँ वो तक काल भस्म हो जाए मेरे भुले भंडारी ने आव देखाना ताव तथास्तु कहकर वहां से जाने लगे परन्तु भस्मा सुर वर्दान की शक्ती को जानने के लिए भग्वान शिव के सिर पर ही हाथ धरने चला भग्वान भोले शंकर प्राण बचाते हुए शीर सागर में विष्णु जी की शरण में आये भग्वान श्री हरी नारायन ने मोहिनी रूप धारन किया और भस्मा सुर का अंत किया तो बोलिये भक्तों मेरे सार बोलिये भग्वान विष्णु के मोहिनी स्वरूप की शिव के पावन मंत्र को भसम सुर ने था गाया भसम वो सब को कर दे ऐसा वर्दान था पाया शिव पे बर आजमान असुर भागा फिर आए मोहिनी बन श्री विष्णू शिव जी के प्राण बचाए चाहे असुर हो चाहे दानव शिव जी से वर्पाद जपुरी मन्यों नवाशिव जपुरी मन्यों नवाशिव भगवान भोले शंकर के पावन चर्णों का ध्यान लगाते हुए तीजी कथा सुनाने जा रहा हूँ भगते ये कथा रावन से संबंदित है रावन चाहे कितना बड़ा पापी था भगतो भगवान च्रिहरी विष्णू को राम रूप में अवतरित होकर उसका अंत करना पड़ा परंतु रावन परम्शिव भक्त भी था एक बार की बात थे भक्तों मा गौरा के मन में आया के वो भी लक्ष्मी की तरहे सोने चांदी के महलों में रहे भोले नाच से हट करने लगी भोले शंकर ने लाग समझाया ए गौरा सोने चांदी के महलों में रहना हमारे प्रारब्ध में नहीं है परंतु मा गौरा हट करने लगी इस पर भगवान भोले शंकर ने देव शिल्पी विश्व कर्मा को बुला कर सोने की ऐसी पावन नगरी बनवाई जिसे देख कर तीनों लोग अचंबित रहे गए अब प्रश्न खड़ा हुआ के ग्रह प्रवेश किस से करवाया जाए रावन एक प्रकांड पंडित भी था भक्तों सो भगवान भोले शंकर ने ग्रह प्रवेश के पूजन के लिए रावन को बुलावा भेजा रावन आया भगवान शिव और मा गौरा के चर्णों में नत्मस तक होकर उसने ग्रह प्रवेश की ऐसी पूजा करवाई के मा गौरा और भगवान शिव अत्यंत प्रसन्न हो गए और प्रसन्नता में मेरे भोले भंडारी रावन से पूछने लगे कहो रावन तुम्हें दक्षिना स्वरूप क्या चाहिए रावन ने सोने की लंका देखी हुई थी भक्तों सो उसके बन में विचार आया कि क्यों न वो इस सोने की नगरी को ही भगवान शिव से मांगी इसे तो उसने पंचाक शरी मंत्र ओम नमस शिवाय का कठिन जाब करना प्रारंब कर दिया भगवान भोले शंकर और प्रसन्न हुए और वर्दान मांगने को कहा तब रावन ने दान स्वरूप सोने की लंका भगवान शिव से मांग ली और मेरे भोले भंडारी ने एक पल का विलंब किये बिना सोने की लंका रावन को दे दी गोरा हैरानी से भोले शंकर को देख रही है और रावन ओम नमस्षिवाय का जाब करता हुआ सोने की लंका ले जा रहा शिव के पावन मंत्र को भगतो रावन ने गाया शिव से वर्दान रूप में सोने की लंका पाया नहीं कोई और माहदानी भोले शंकर के जैसा जिसन जैसी भगती की फल भी पाया था वैसा जोली उनकी भर जाती जो छोली उनकी भर जाती जो शिव के मंत्र को का जपोरी मन्यों नवाशिवार जपोरी मन्यों नवाशिवार भक्त जनों क्या सुर्व क्या असुर्व दानव मानव किन्नर गंधर्व यहां तक की पशु पक्षी भी भगवान शिव के मंत्र के जाब से भोले शंकर की कृपा को प्राप्त करते हैं प्रम्मा जी ने भी भगवान शंकर के पंचाक्षरी मंत्र को गाया ओ स्रिस्टी के रचाइता बन गे सारे वेदों का ज्यान भी भगवान प्रम्मा जी ने भोले शंकर के पंचाक्षरी मंत्र की महिमा से ही प्राप्त किया भक्त जनों स्रिष्टी के पालन करता भगवान श्रीहरी विश्नु ने जब पंचाक्षरी मंत्र का जाब किया तो लक्ष्मी को पत्नी रूप में प्राप्त किया और अपने वांग अंग में स्थान दिया इंद्र को वज्र और एरावत और उच्चई श्रवा घोड़ा भी भगवान शिव के पंचाकशरी मंत्र के जाप से ही प्राप्त हुआ ऐसे ही भक्तों जिस जिसने भी भगवान भोले शंकर के ओम नमस्चिवाय मंत्र का जाप किया उसने सदा मंचाहा खल प्राप्त किया तो एक बार फिर मेरे साथ बड़े ही प्रेम और शद्धा भाव से बोल दीजी बोलिये शंकर भगवान की प्रम्मजी मंत्र को गाए बने वेतों के ग्याता श्रिष्टि को रचने वाले बने वो भाग्य विधाता श्रिष्टि को रचनी माले बने वो भाग्य विधाता विष्णुने मंत्र को गाया बने वो पालन हारे पत्नी लक्ष्मी को पाए वाम अंग अपने धारे पत्नी लक्ष्मी को पाए वाम अंग अपने धारे आओ भगतों साचे मन से शिव के मंत्र को गान जबुरी मन उन्दब शिवार भगत जनों इस पंचाक्षरी मंत्र में इतनी शक्ती है के जिसने भी इसे सचे मन से जपा उसका कन्ध्यान निश्चित ही हुआ भागी रत की कथा सुनाता हूँ भगतों जिसके पुर्खे राख बनकर प्रेत योनी में भटक रहे थे मा गंगा को धरा पर लाने के लिए उसने ब्रह्मा और विश्नु की घंगोर तपस्या की ब्रह्मा जी और विश्नु जी गंगा जी को धरा पर भेजने के लिए तयार भी थे प्रंतु प्रश्न यह था कि मा गंगा का भारी वेग कौन धारन करेगा इस पर भागीरत ने भगवान शंकर के ओम नमस्षिवाय मंत्र का घंधोर जाब किया भगवान भुले शंकर को प्रसंद किया और उन्हें मना लिया कि मा गंगा को अपनी जटाओं में रोग कर एक पावन धारा घर्दी के लिए छोड़ दे भगवान शिव ने ऐसा ही किया भग्तों मा गंगा एक निर्मल धारा के रूप में भागीरत के पीछे पीछे धरा बराई और उसके पुर्पों का उधार कर दिया ऐसे ही भग्तों यदि आप भी जनम जनम के पापों का नाश करवाना चाहते हैं भोले शंकर की कृपा को प्राप्त करना चाहते हैं तो हर सूंबार भगवान शिव के मंदिर में जाएं उनके शिवलिंग को गंगा जल से नहलाएं बेल पत्र भांग धतूरा अक्षद भी जन्न नित्यादी चड़ा कर उन्हें प्रसंद करें तथा एक माला ओम नमस्षिवाय मंत का जाब करें आपके समस्त पाप कर्म नश्ट हो जाएंगे जीवन के समस्त सुख भोकर अंत में आप भगवान शिव की शर्णाकति को भी जाएंगे तो मेरे साथ प्रेम भाव और शद्धा से बोलिए बोलिए शंकर भगवान की जैले जुकल युग के पापों से मुक्ति को पाना चाहो आए जब सुमवार तो शिवज के मंदिर जाओ करो गंगा जल अर पण दूद और दही चणाओ घिसो फिर प्रेम से चंदन श्रधा से तिलक लगाओ बीच भवर नई आना डोले भवसागर तर जाओ जब पूरी मन्यों नवाशिवाण